क्या आपको पता है उडुपी साउथ वेस्ट कर्नाटका का एक खूबसूरत कोस्टल टाउन है और इस व्लॉग में मैं उडुपी को अच्छे से एक्सप्लोर करने वाला हूँ और बताने वाला हूँ कि आप अपने लिए उडुपी ट्रिप कैसे अच्छे से प्लान कर सकते हैं। Welcome to Udupi.
नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है आशीष। स्वागत है आप सबका एक नए व्लॉग में। मैं हूं अभी उडुपी में। तो अगर आपने पिछला व्लॉग देखा होगा तो आपको पता चला होगा कैसे K S R T C bus लेके मैं बैंगलोर से उडुपी आया और मैंने सारे इन्फॉर्मेशन उस व्लॉग में दिया है कि कैसे आप बैंगलोर से उडुपी आ सकते हो, तो आप वो व्लॉग ज़रूर देखें। और इस व्लॉग में आपको मैं टॉप अट्रैक्शन पॉइंट बताने वाला हूँ उडुपी में कि आप उडुपी में अगर आएँ तो आप क्या क्या देख सकते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दें, क्योंकि इस वीडियो में आपको सारा इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ उडुपी के बारे में। और ये है कैन्यूट का एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी जहाँ पे मैं रह रहा हूँ। काफ़ी पीसफुल और यहाँ का वातावरण आप देखो बहुत ही ज़बरदस्त है। क्रिकेट का साउंड आप सुन सकते हो। और इस तरफ भी फॉरेस्ट इलाका है, लेक है। आने वाले वीडियोस में बताने वाला हूँ। बहुत ही आइसोलेटेड जगह है, यहाँ पे ज़्यादा लोग रहते नहीं, मतलब बहुत ही शानदार गाँव है और इस गांव का मैं मज़े ले रहा हूँ बहुत बेहतरीन तरीके से और बहुत पीसफुल है। कल रात को सोया था, बहुत मज़ा आया यहाँ पे, एकदम शांति है यहाँ पे।
तो अभी हम लोग आज का जो जर्नी है उसका शुरुआत नाश्ते से करने वाले हैं। तो शिवरा बोल के है ना ये गांव का नाम, शिरवा।
सिरवा सिरवा हाँ सिरवा।
तो अभी हम लोग शिरवा में हैं, जो जिस गांव में हम लोग रह रहे हैं। तो अभी हम लोग नाश्ते में गोली भज्जी मंगाए हैं, तो ये यहाँ का फेमस है।
डोसा आएगा, डोसा आएगा, मैसूर डोसा आएगा अभी।
अब दो आ, तो मैसूर डोसा हम लोग ने ऑर्डर किया। यहाँ पे ये गोली गोली भज्जी है।
ऑर्डर किया है, वो आएगा बनाने में दो।
तो यहाँ पे मैं गोली भज्जी ट्राई कर रहा हूँ। मैंने ये पहले ट्राई किया था पर अभी बहुत सालों के बाद मैं ट्राई कर रहा हूँ, तो बहुत टेस्टी है ये। हल्का स्वीट है ये, लाइट स्वीट है, ज़बरदस्त है।
लाइट स्वीट है, बैंगलोर में मिलता है ये।
पर मैंने ट्राई नहीं किया ये, तो लेट हो गया, ग्यारह बज रहा है अभी। पर कोई बात नहीं, हमारे पास बहुत टाइम है। तो अभी दिन का शुरुआत अभी नाश्ते से करना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने सोचा कि यहाँ पे नाश्ता आपको दिखा देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाएंगे कि आज उडुपी में बेस्ट आप क्या देख सकते हो। और कैनेट भाई, वापस दुबई से इंडिया आके कैसा लग रहा है?
हाँ अच्छा लग रहा है।
मन लग रहा है यहाँ पे?
ठीक है। अभी अभी उधर का डेली का रूटीन मिस हो गया है मेरे को। वो एक हमारा डेली रूटीन हुआ करता था, इतना बजे उठूं जल्दी, इतना बजे ऑफिस पहुंचे, इतना बजे गाड़ी नहीं पकड़ के इतना बजे पहुंचो, ट्रैफिक सब।
हाँ हाँ
अभी थोड़ा आराम से है, मतलब इधर बहुत स्लो है और लेड बैक है, वो लेड बैक बोलता है ना, बहुत स्लो है।
हम्म
किसी आदमी को काम पे कुछ काम से बुलाया तो वो उसका मन है तो आया, नहीं तो नहीं आया, ऐसा है।
एक चीज़ मेरे को अच्छा ये लग रहा है कि मेरे को दुबई वाला फील आ रहा है वापस से, जैसे आप गाड़ी चला रहे हो और मैं बैठा हूँ।
हम्म।
बस फ़र्क इतना है कि मैं दुबई में उस तरफ बैठता था और आप इस तरफ गाड़ी चलाते थे <laughs> और ये बस सिटिंग पोजीशन चेंज हो गया है, बाकी सब तो वही है, अच्छा फील हो रहा है फिर।
हाँ, वो हम इस तरह बैठता था। हाँ, चेंज हो गया। वही है वही वही।
तो ये हमारा रीयूनियन हो रहा है <laughs> मेरा और
हाँ, बहुत कुछ महीने के बाद, कभी है अप्रैल
पाँच मैं आपसे मिला था फरवरी में, फरवरी में मिला था, मार्च में, हाँ तीन तारीख को आप मेरे को ड्रॉप करने आया था, ये अपना बतूता, छः महीने के बाद, छः महीने, हाँ।
मार्च में है, फरवरी में है, फरवरी छः महीने के बाद। हाँ, छः महीने के बाद
तो बढ़िया मज़ा आ रहा है। <laughs> तो आज कैन
अगर मौका मिलेगा तो फिर जाएगा दुबई में, मतलब घूमने के लिए, ऐसा काम के लिए अभी इंटरेस्ट नहीं है।
हम्म हम्म बिल्कुल ठीक है, कोई बात नहीं। अभी लाइफ में कभी कभी लाइफ को ब्रेक देना ज़रूरी भी होता है, थोड़ा सा लाइफ को स्लो करना।
हाँ, थोड़ा ब्रेक देना ज़रूरी होता है,
मेरे को देखो ना, अभी चार महीना जॉब करके वापस से ब्रेक <laughs> तो ब्रेक हो, जब भी मन बोलता है ना कि कुछ भी मतलब आपको फॉलो करना है तो वो करना चाहिए, वो ज़बरदस्ती एक जगह बैठ के कोई फ़ायदा नहीं।
करना चाहिए।
<laughs> तो आज मैं और कैनुट भाई मिलके आपको उडुपी का दर्शन कराएंगे। और हालांकि कैनुट भाई का ये लोकल जगह है, होम टाउन है, तो सही है, किस्मत है ये। <laughs> तो दोस्तों ये है मेरा पहला लोकेशन maravanthe beach. हालांकि ये बीच है पर इसका एक खासियत है। खासियत ये है कि अगर आपके पास ड्रोन है तो आप देख सकते हो कि मेरे पास नहीं है। <laughs> तो मैं क्या करूँगा, एक इसका स्नैपशॉट दूंगा ड्रोन वाला फ़ोटो का, क्योंकि इसका जो बनावट है ना बहुत यूनिक है। मतलब हल्का सा सी टाइप का बना हुआ है और दोनों साइड में छोटा छोटा बीच है, अगर आपको दिख रहा होगा तो ये छोटा सा पत्थर का सी बना हुआ है और इस तरफ एक बीच है, इस तरफ एक बीच है। तो ऐसा आप कंटिन्यूसली बीस पच्चीस इस तरह का बना हुआ है शेप, और इसके वजह से ये बीच फेमस है। और ये जो हाईवे है ये गोकर्णा से होते हुए महाराष्ट्र गोवा आप जा सकते हो। तो हम लोग अभी इस पर्टिकुलर हाईवे में हैं। सच बताऊं तो मेरे को बहुत ज़्यादा ह्यूमिड फील हो रहा है। पिछले आठ दस महीने से मैं ह्यूमिडिटी फील नहीं किया था, पर अब जाके भयंकर ह्यूमिडिटी फील हो रहा है और अभी feels like thirty seven degree Celsius है। तो गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, पर कोई बात नहीं, उसको इग्नोर करते हुए गर्मी को आप ये समुंदर देखो। तो ये है अरेबियन सी और मैं अरेबियन सी के सामने हूँ। काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है, पानी एकदम नीला है, मस्त लग रहा है। तो अभी ये रास्ता लेके आ, मैं आगे जा रहा हूँ, तो आप देख लो कि किस तरह का है ये जगह।
बहुत सुंदर सा ये लोकेशन है। तो ये मेरा पहला लोकेशन है जो मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि अगर आप उडुपी आ रहे हैं तो थोड़ा दूर आना पड़ेगा, थोड़ा नॉर्थ साइड आपको आना पड़ेगा, साठ किलोमीटर के आसपास, और आने के साथ साथ ही आपको ये नज़ारा देखने को मिलेगा। तो साठ किलोमीटर अगर आप आ सकते हो उडुपी से तो आप ज़रूर आना यहाँ पे। ये है maravanthe beach और ये सामने समुंदर, और आप देख लो यहाँ पे छोटा सा बीच है, कुछ फैमिली है यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं, और इस तरफ भी छोटा सा बीच है। तो आपको ऐसा सी टाइप का बीच दोनों तरफ लगातार आपको आगे जाते हुए मिल जाएगा। ये जो बोल्डर है ना, ये बोल्डर इसलिए है कि जो फोर्स है पानी का उसको प्रोटेक्ट किया जाए, और मतलब आप समझ लो कि बांध का काम करता है कि पानी जब हाई टाइड हो तो रोड में पानी ना जाए, और ऐसा कई किलोमीटर्स तक है दूर तक। तो सही है, अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं, तो अब चलते हैं अगली लोकेशन की तरफ। तो दोस्तों अभी हम लोग जा रहे हैं सेकंड लोकेशन की तरफ, और आपने देखा कि रास्ता कितना खूबसूरत है, कोकोनट ट्रीज़ के बीचों बीच ये गांव है, और उस गांव के बीच बहुत नहर वो तो है।
नैरो भी है रास्ता, बहुत नैरो है।
तो हम लोग अभी जा रहे हैं सेकंड लोकेशन, वो है हैंगिंग ब्रिज, काफ़ी आइकॉनिक लोकेशन है उडुपी का। और आप इधर देखो रास्ता कितना खूबसूरत है, बड़ा मज़ा आ रहा है इस रास्ते से जाके। तो और पाँच सौ मीटर के दूर पे दूरी पे है वो, और उसके बाद मैं दिखाता हूँ, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा जगह है। तो दोस्तों ये है वो आइकॉनिक hanging bridge udupi में, और आप देख सकते हो कितना सुंदर बैक वाटर्स है। और ये बैक वाटर जो है सीधा का सीधा आप इस तरफ अगर देखोगे तो समुंदर है, समुंदर में जाके मैच हो जाता है। कुछ बोट्स हैं यहाँ पे, आ, कुछ लोकल घर है, यहाँ पे एक बोट है, इधर बोट है। पर आ, मैं ये देख रहा हूँ कि यहाँ पे कायाकिंग कहाँ पे हो सकता है, क्योंकि ये जगह कायाकिंग के लिए बहुत फेमस है और मेरे को कायाकिंग करना है इस बार, काफ़ी मन है। तो अगर हो पाता है तो कायाकिंग करेंगे, क्योंकि अभी मानसून के समय कायाकिंग तो जनरली बंद रहता है। पर आप ये जगह देखो यार, पूरा का पूरा कोकोनट ट्री से ये जगह घिरा हुआ है।
और इस जगह को केम्मानू हैंगिंग ब्रिज बोलते हैं। और उडुपी टाउन से अगर आप आ रहे हो तो बारह से पंद्रह किलोमीटर का डिस्टेंस है, पर बहुत ज़बरदस्त जगह है, आप देख सकते हो कोई भी नहीं है यहाँ पे, एकदम मैं और कैन्यूट भाई है। <laughs> हमने वहाँ पे कार पार्क कर दिया है, तो आप मस्त है। अच्छा हवा चल रहा है, गर्मी है पर कोई दिक्कत नहीं है। एक बुरी खबर है, खबर ये है कि यहाँ पे इतने सारे आप देख सकते हो डब्बे रखे हुए हैं और रास्ता जो है वो ब्लॉक्ड है, तो मतलब अभी ब्रिज में नहीं जा सकते हैं। इस मुर्गे ने भी वही बताया है।
ನಮಸ್ಕಾರ ಅಣ್ಣ, ಬಂದುಂಡೆ ಒಂದು ಏ ಸಮಯ ಅಂಡೆ ಬಂದಾದು
तो कैन्यूट भाई अभी पूछ रहे हैं,
ಅಂದೆ. ನಾನು ಮಸ್ತ್ ದುಂಬುವಾರ ಬೈದಿತ್ತೆ
तो बैड न्यूज़ है। तो यही हैंगिंग ब्रिज हम लोग अभी वहाँ से व्यू एंजॉय कर रहे थे, पर यहाँ पे आप देख लो इतना डब्बा डब्बी डाल के रखा हुआ है, तो आप इसमें अभी नहीं जा सकते हो। क्या बोल रहे हैं इसको, क्यों बंद है कैन्यूट भाई?
ಹೇಗೆ ಬಂದ?
रिपेयर, ओके। तो ये यहाँ के लोकल्स है जो बोल रहे हैं कि रिपेयरिंग के लिए ये ब्रिज बंद है।
आया था इधर।
बहुत मज़ा आता अगर अलाउ करते तो, क्योंकि इसमें सपोर्ट नहीं है, पूरा का पूरा ब्रिज हैंगिंग है। यहाँ पे एक पॉइंट है, दूसरा पॉइंट उस गांव पे उस तरफ जाता है, तो वो पॉइंट के लिए इस ब्रिज से ही जाना पड़ता है, क्योंकि दूसरा कोई चॉइस नहीं है उस तरफ जाने के लिए। तो अब फ़िलहाल तो इस टाइम के लिए मैं नहीं इंजॉय कर सकता हूँ ब्रिज के ऊपर जाके, पर कोई बात नहीं। अगर रेनी में अगर धूप भी निकलता है तो अलाउ नहीं है अभी कायाक।
नहीं नहीं नहीं, वो सेफ्टी पर्पज़ के।
ओके
अभी बारिश आएगा वो मालूम नहीं पड़ता ना, वेदर का बोल नहीं सकते, इसलिए थोड़ा बारिश का जाने का इंतजार करते हैं।
हाँ ओके, तो वेट करो, तो सितंबर को खुलेगा कायक।
हाँ, सितंबर में या या तो अगस्त एंड या तो सितंबर।
हाँ, और कितना आता है कायक का चार्जेस
हाँ, हंड्रेड रुपीज़ है पर हेड।
पर हेड? कितना टाइम?
हाँ, ट्वेंटी मिनट्स के लिए।
Twenty minutes.
आप अगर वीक डेज पे आओगे तो आपको थोड़ा टाइम ज़्यादा मिलता है, इन केस वीकेंड्स पे आओगे तो रश रहता
हम्म तो अनफॉर्चुनेट है, कायक अभी बंद है। अगस्त एंड और सितंबर को खुलने का चांसेस है। कायाक का हंड्रेड रुपीज़ ट्वेंटी मिनट्स का लेते हैं यहाँ पे, और यहीं से कायाक स्पॉट है। किस्मत ख़राब है, जब भी कायाक का बारी आता है तो कुछ ना कुछ हो ही जाता है और मैं कायाक नहीं कर पाता हूँ। तो ये आप देख लो, ये बैक वाटर्स कितना ज़बरदस्त है। इमेजिन करो इसमें कायाक अभी कितना मज़ा आता। ओह, तो कैन्यूट भाई ने यहाँ पे एक मस्त जुगाड़ बैठा है, बताओ। <laughs>
हाँ, वो कोकोनट ड्रिंक है, खली खली टॉडी टॉडी बोलते, टॉडी नहीं तो टॉडी बोलते।
थर्ड, बहुत बढ़िया। तो इसमें थोड़ा सा अल्कोहल परसेंटेज बहुत कम रहता है ना।
हाँ, थोड़ा बहुत मालूम नहीं, एक दो परसेंट रहेगा।
चलो नहीं
अगर खाली पेट में पिएगा तो उसमें असर दिखेगा, ऐसा नहीं दिखेगा खाली पेट में।
<laughs> नहीं कोई बात नहीं। <laughs> नहीं, अच्छा ये है कि अभी इतना गर्मी है ना, भी मज़ा आएगा, ये अच्छा रिफ्रेशिंग ड्रिंक हो जाएगा।
हाँ हाँ हाँ, टॉडी टॉडी
तो वो भी लोकल टॉडी। तो भैया ये आपके लैंग्वेज में क्या बोलते हैं इसको?
कली कली, हाँ कली कली, हाँ ग्रेट कली, वैसे कली
कलिक, कली। हाँ तो अच्छा, ग्रेट कली।
टॉडी बोलते हिंदी में।
कली,
नेचुरल है, एडिटिव्स नहीं है।
I think इस इसको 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 केरला में टोडी बोलते हैं ना।
हाँ टोडी टोडी बोलते, हाँ
केरला में बहुत है, केरला में बहुत है वो
हाँ, केरला में टोडी बोलते हैं और यहाँ पे कली।
हाँ बहुत।
तो अब कली पीने का टाइम आ गया, गर्मी भी, अब मौसम भी थोड़ा अच्छा हो रहा है, थोड़ा सा बादल आ गया है, तो अभी थोड़ा सा टेस्ट करते हैं।
इज्जा पसार बदिದ್ದೀರಾ?
चिकन करी और ये रोटी ये इसके साथ डाल के, ये थोड़ा ड्राई होता है, ये एक साल तक रख सकता है।
हम्म हम्म हाँ क्या,
हाँ एक साल तक। ये नहीं, ये मूडे
तो ये है कली, यहाँ का लोकल लैंग्वेज में ये फर्मेंटेड ड्रिंक है कोकोनट का और थोड़ा अल्कोहलिक है। तो हम लोगों ने थोड़ा सा ये प्लान किया था पीने का, पर भूख भी लगा हुआ था, तो हम लोगों ने ये जो घर आप देख रहे हो तो इनको बोला कि भूख लगा हुआ है, तो इन्होंने यहाँ का जो लोकल होममेड चिकन है वो बना के दिया। और ये कुछ नया रोटी है जो मैं ट्राई करने वाला हूँ, ये काफ़ी ड्राई है और ये पापड़ की तरह है ये रोटी। तो ये रोटी, तो रोटी है ये।
रोटी रोटी बोलते हैं इसको। हाँ
तो अभी रोटी, चिकन और टोडी ट्राई करेंगे। चलो टोडी ट्राई करते हैं। और ये भी कुछ है क्या ये?
हाँ, वो इडली का जैसा मुड़े मुड़े बोलते,
हाँ, इसको मुडे बोलते हैं ना, तो ये मुडे है, ये इडली है पत्ते के अंदर।
पत्ते से पत्ते से इडली है, इडली
ये काफ़ी स्पेशल है, मैंने सुना था कि उडुपी में ये मिलता है ये इस तरह का इडली, पर ये जो देख लो बिल्कुल, तो स्टीम इडली है इस तरह का पत्ते पत्ते के अंदर, तो ये भी ट्राई करेंगे।
के अंदर स्टीम किया जाता है,
तो पहले टोडी ट्राई करते हैं, मतलब <laughs> टोडी इसलिए बोल रहा हूँ कि केरला में इसको टोडी बोलते हैं, पर यहाँ पे कली। चलो चेयर्स, इस साल का पहला फर्मेंटेड कोकोनट ड्रिंक। हम्म, वाह मज़ा आ गया, क्या ज़बरदस्त चीज़ है यार।
स्लाइटली स्वीट, लाइटली स्वीट।
अल्कोहल जो है ना इसमें थोड़ा रहता है, दो तीन परसेंट आप कंसिडर कर सकते हो, आ, दो आ, तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा पीना पड़ेगा तभी जाके आप हाई होगे।
तीन भी नहीं है, वन टू परसेंट रहेगा बस।
हाँ, पर जो लोग पीते नहीं है, ज़िंदगी में कभी पिया नहीं है, उनके लिए ये सरप्राइजिंग रहेगा। तो ये है यहाँ का लोकल ड्रिंक कली। हम्म, बहुत टेस्टी दिख रहा है, एकदम टिपिकल लोकल उडुपी वाले <laughs> घर से बन के आया हुआ है। तो मैं मतलब इन लोग बेचते नहीं है, तो बस हमने रिक्वेस्ट किया कि हमें भूख लगा है, तो इन्होंने बोला कि ठीक है हमारे घर में चिकन बना हुआ है तो थोड़ा बना के देते हैं, तो इन्होंने अभी सर्व किया। तो ये पापड़ वाला रोटी के साथ खाएंगे, तो इसको रोटी बोलते हैं, रोटी।
पहले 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 हाँ पहले ये ले लो।
<laughs> तो पहले तो इडली डाल दो, हाँ ठीक।
काफ़ी ज़बरदस्त मज़ा आया, क्या लंच था। और हम लोग जब यहाँ पे आए तो बहुत ख़तरनाक धूप था और अभी मौसम देखो बारिश हो रहा है हल्का फुल्का। और ये जो घर आप देख रहे हो, हम लोग ने यहीं पे खाना खाया था। तो एक्चुअली ये लोकल घर है और जब हम लोगों ने बात किया कि जो लोकल ड्रिंक है खली, वो पीने के लिए, तो भूख भी लगा हुआ था, लंच का टाइम था। तो मैंने पूछा कुछ खाने को मिलेगा क्या, तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे तो खाना नहीं मिलता है। फिर उन्होंने बोला कि मेरे घर पे खाना बना है, अगर खाना चाहते हो। तो मैंने पूछा क्या, तो फिर उन्होंने चिकन बनाया था घर पे, तो चिकन हमें दिया, जो लोकल चिकन है यहाँ का। तो उसके साथ हम लोगों ने रोटी खाया। जो रोटी जो है वो मतलब स्पेशल था आ, क्योंकि उसको वो पापड़ की तरह रहता है, उसको तोड़ के हम लोगों ने आ, उसके ऊपर चिकन का ग्रेवी डाल के खाया। फिर वो पत्ता वाला इडली, मतलब यहाँ पे जो भी खाया मैंने पहली बार खाया, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था। कुछ इस तरह का जगह पे यहीं पे हम लोग बैठे खाना खा रहे थे, ज़बरदस्त व्यू का नज़ारा लेते हुए हम लोगों ने खाना खाया। तो अभी आ चुके हैं हम लोग डेल्टा पॉइंट में और ये भी एक काफ़ी ज़बरदस्त लोकेशन है उडुपी में। और उडुपी मेन टाउन से ये भी पंद्रह सोलह किलोमीटर दूर है। तो अभी इस तरफ हमें जाना है डेल्टा पॉइंट के लिए। और डेल्टा पॉइंट क्यों फेमस है और क्यों स्पेशल है वो मैं आगे जाके बताता हूँ, क्योंकि अगर आप देख सकते हो यहाँ पे, तो यहाँ पे एक नदी है, तो अगर आपको दिख रहा होगा तो इधर एक नदी है और इस तरफ समुंदर है। तो और समुंदर के पैरेलल ये रास्ता है जो हम लोग अभी लेके आए हैं, काफ़ी सुंदर सा पूरा कोकोनट ट्री दोनों साइड, और वो स्ट्रेट रास्ता छः छः सात किलोमीटर का स्ट्रेट रास्ता था वो लेके आए हैं। और हमारे राइट हैंड साइड में नदी था और लेफ्ट हैंड साइड में समुंदर। अगर ड्रोन होता तो फिर मैं ज़बरदस्त शॉट दिखाता कि कैसा ज़बरदस्त दिखता है ये स्ट्रेट रास्ता, एक तरफ नदी एक तरफ समुंदर। पर कोई बात नहीं, अभी चलते हैं समुंदर की तरफ और इस तरफ है नदी। तो आपको मैं एक रेफरेंस देता हूँ कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये जो है ये सीता रिवर बोलते हैं इसको। अभी याद है, अगर आपको थोड़ी देर पहले याद होगा, मैं जहाँ पे अभी लंच कर रहा था किमानू hanging bridge में, तो वहीं का पानी ये जो है आ, ये ये एक्चुअली बहुत बड़ा दिख रहा है पर ये नदी है। तो वही पानी यहाँ पे बैक वाटर्स होते हुए इस तरफ समुंदर में जाके मिलता है। तो ये अरेबियन सी है इस तरफ, उस तरफ समुंदर है और यहाँ पे एक छोटा सा आइलैंड भी है, पता नहीं क्या नाम है इस आइलैंड का। और उस तरफ दूर में शिपिंग डॉक भी है, वहाँ पे एक शिप है, अगर आपको दिख रहा होगा तो वहाँ पे एक शिप है। और एग्जैक्टली यहाँ जाके संगम होता है ये सीता नदी का और अरेबियन सी का, तो ये है संगम पॉइंट। और ये गांव है जहाँ पे अभी यहाँ पे लास्ट एंड है, यहाँ पे हम लोगों ने कार पार्क किया। तो यहाँ पे छोटा मोटा स्टॉल है, चाय कॉफ़ी और जो भी स्नैक, मछली वगैरह दिख रहा है यहाँ पे। मछली अगर फ्राई खाना है तो आप यहाँ खा सकते हो। देखो यहाँ पे छोटा सा घर, बेस्ट जगह पे ये घर है यार, मतलब घर, घर के सामने नदी, घर के पीछे समुंदर। और यहाँ पे भी कुछ छोटे छोटे घर है। बहुत ज़बरदस्त सा माहौल है, वेदर भी बहुत अच्छा हो गया है कि थोड़ा देर पहले मतलब सुबह बहुत ज़्यादा गर्मी था, धूप था, और अभी बारिश का माहौल मतलब हो गया माहौल, पर बारिश नहीं होना चाहिए क्योंकि हवा बहुत ज़्यादा तेज़ चल रहा है, तो इसके वजह से मौसम बहुत सही हो गया। यहाँ पे भी एक छोटा सा दुकान है, आप देख सकते हो, यहाँ पे चाय कॉफ़ी बहुत सही है।
चाय कॉफ़ी तो
छोटा छोटा घर है, क्या लोकेशन पे घर है। हाँ Canute भाई, यहाँ पे सोचो तो यहाँ पे घर है।
हाँ बहुत अच्छा है। इधर जिसका घर है वो खुश नसीब इंसान है, इतना हवा मारता है, इधर फैन का जरूरत नहीं है।
<laughs> हाँ सुनो ना, मन क्या कभी नदी में नहाने चले गए, मन क्या कभी समुद्र में नहाने चले गए।
हाँ हाँ किधर भी जाएगा।
हाँ <laughs> जहाँ मर्जी वहाँ जाके नहा के आ सकते हैं। बहुत सही लोकेशन है यार। पर अभी फ़िलहाल इस टाइम पे समुद्र में जाना बंद है मानसून की वजह से।
हाँ हाँ वो पूरा बंद है।
अभी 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 मानसून के लिए समुद्र में पूरा का पूरा बैन है। तो मैं अभी पहुंच गया एकदम एंड पे। तो ये है डेल्टा पॉइंट का एंड, और यहाँ पे छोटा सा बीच डेल्टा पॉइंट का, और ये है अरेबियन सी मेरे सामने, ये जो आइलैंड मैंने आपको बताया वो, और इस तरफ है सीता रिवर। तो सीता रिवर काफ़ी ज़्यादा हवा चल रहा है अभी, मेरे को पता नहीं कि मेरा आवाज़ सही से नहीं आ रहा है कि नहीं, मैं माइक यूज़ कर रहा हूँ तो होपफुली आ जाना चाहिए। और क्या ज़बरदस्त मौसम हो गया यार, वाह। और यहाँ पे समुंदर का लहर। तो ये है डेल्टा पॉइंट। कॉफ़ी है, ऐसे ऐसे चलेगा कॉफ़ी।
ये मेरा चाय है।
तो यहाँ पे एक छोटा सा कॉफ़ी ब्रेक चल रहा है ठीक डेल्टा बीच के सामने, मतलब डेल्टा पॉइंट के सामने। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको डेल्टा पॉइंट अच्छा लगा हो, और यहाँ का जो नज़ारा है नदी और समुंदर का संगम। तो अभी यहाँ पे कॉफ़ी पियेंगे, एक हम लोगों ने सोचा कि कॉफ़ी ब्रेक लेते हैं। अभी साढ़े चार बज रहा है शाम का, अभी और एक दो जगह जाना है, उसके बाद हमारा आज का दिन ख़त्म हो जाएगा। तो आपको और दो जगह मेरे को दिखाना है बहुत ज़बरदस्त उडुपी में।
चीयर्स चाय के साथ चीयर्स नहीं होता है। <laughs> चाय किधर चाय किधर चीयर्स होता है?
<laughs> कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अभी बाद में किसी और चीज़ के साथ भी चीयर्स करेंगे। चलो चीयर्स अभी फ़िलहाल चाय के लिए। <laughs> मतलब चाय कॉफ़ी का चीयर्स हो गया ये।
चीयर्स खाली ग्लास के साथ होता है।
<laughs> वो तो आपने सही बताया, कोई नहीं, वो ग्लास वाला चीयर्स भी शाम को हो जाएगा, दिक्कत नहीं है। <laughs> दोस्तों अभी पहुंच चुका हूं मैं मालपे बीच। तो इस तरफ मालपे बीच है और उस तरफ है मालपे बीच सी वॉक। तो मैं वही देखने के लिए आया हूँ। अभी लगभग सनसेट हो चुका है, सनसेट हो रहा है। इस तरफ थोड़ा सा बादल भी है तो सनसेट अभी पता नहीं अच्छे से दिखेगा कि नहीं, पर ये है वो एरिया जहाँ पे आप पार्किंग कर सकते हैं। और ये शिप यार्ड है सामने, तो अंदर शिप आने के बाद थोड़ा सा मरम्मत वगैरह जो भी है, सामान वामान लोड अनलोड होकर इधर से समुंदर की तरफ जाता है। तो ये है मालपे बीच। तो डेल्टा पॉइंट से दस किलोमीटर दूर है ये। तो हम लोग दस किलोमीटर भी ड्राइव करते हुए रास्ते में कोस्ट लाइन होते हुए आए, काफ़ी ज़बरदस्त नज़ारा देखते हुए। और इस तरफ सी वॉक जाने का रास्ता है, पता नहीं कैसा रहेगा। और काफ़ी ये चर्चित जगह है उडुपी में। और फ़िलहाल जो उडुपी का बीच का जो हाल है वो कुछ इस तरह का है। तो ये बीच हुआ करता था, आप देख सकते हो थोड़ा बहुत यहाँ पे अभी भी जगह है, पर अभी फ़िलहाल बीच में जाना मना है क्योंकि अभी गवर्नमेंट के द्वारा ये एडवाइस किया गया है कि बीच में नहीं जाने के लिए because of high Tide और मानसून। और दूर में यहाँ पे अगर आप ये देख रहे हो, ये ये है सेंट मेरी आइलैंड। ये काफ़ी सुंदर आइलैंड है, यहाँ से बोट चलता है, तो बोट लेके आप जा सकते हो सेंट मेरी आइलैंड के लिए। छः सात सौ रुपये लगता है बोट राइड। I think ये रिटर्न फेयर होगा, पर ये अक्टूबर सितंबर अक्टूबर से चालू होगा, तो अभी फ़िलहाल आप सेंट मेरी आइलैंड नहीं जा सकते हो। और ये जो है ये है सी वॉक। तो अभी जाके देखते हैं कि वो पॉइंट तक जाने के बाद कैसा लगता है समुंदर का नज़ारा। तो ये है मालपे बीच, बहुत ही फेमस है। आ, अभी आपको फिशरमैन्स वगैरह भी नहीं दिख रहे हैं यहाँ पे क्योंकि फिशिंग भी बंद है अभी, और एक महीना बंद रहेगा, वरना बहुत सारा फिशरमैन बोट्स जाता है फिशिंग करने के लिए। तो ये है सी वॉक जाने का रास्ता, और अगर आपको दिख रहा होगा ऊपर यहाँ पे तो फिशरमैन है। तो ये जो जगह है ना फिशिंग के लिए बहुत ही फेमस है उडुपी। और यहाँ पे हर जगह मेरे को बोट और फिशरमैन का कुछ ना कुछ दिख रहा है। तो यहाँ पे यहाँ पे सिंबल दिख रहा है आपको फिशरमैन का।
तो अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पे सी वॉक के नीचे काफ़ी सारा पत्थर है और पत्थर के ऊपर में इन्होंने सी वॉक बना रखा है, काफ़ी सही सा है। इस तरफ भी समुद्र का पानी है। अब I think ये इस तरफ जो है ना ये बैक वाटर्स है और बैक वाटर का पानी भी समुद्र में मिक्स हो रहा है और इस तरफ पूरा का पूरा समुद्र है, तो काफ़ी सही सा नज़ारा है। मेरे सामने काफ़ी ज़बरदस्त सनसेट हो रहा है। मैं उम्मीद नहीं कर रहा था कि सनसेट का व्यू देखने को मिलेगा, पर अब धीरे धीरे जो है आसमान खुल रहा है और देखो आप कितना सुंदर सा सनसेट दिख रहा है और पानी में भी थोड़ा सा रिफ्लेक्शन आ रहा है। तो अभी फ़िलहाल मैं मालपे सी वॉक के ऊपर जा रहा हूँ और उस तरफ ये जो है ये है Malpe Beach है, ज़बरदस्त है। और यहाँ पे पता नहीं कौन सा बोट है, एक बोट भी आ रहा है, ये रहा। तो अभी मैं पहुँच गया हूँ एंड पॉइंट पे, मलपे सी वॉक पे, और कुछ इस तरह का नज़ारा है और कुछ यहाँ पे है लोकल्स और यहाँ पे कुछ फिशरमैन फिशिंग करते हुए। तो ये है डेड एंड। तो यहाँ पे जो सी वॉक है Malpe Beach का ख़त्म हो जाता है और कुछ लंबा वॉक लेके आए हम लोग यहाँ से। खूबसूरत नज़ारा है, ज़बरदस्त हवा चल रहा है, ज़बरदस्त सनसेट हो रहा है, थोड़ा बहुत बारिश भी हो रहा है और यहाँ पे कुछ फिशरमैन भाई लोग फिशिंग कर रहे हैं। अभी हालांकि छः पंद्रह हो रहा है, यहाँ पे सात सात साढ़े सात तक अंधेरा होता है, पर अभी बादल है इसकी वजह से थोड़ा जल्दी अंधेरा होने का चांसेस है। अभी मैं हूँ यहाँ पे, अभी मैं फ़िलहाल व्लॉगिंग के लिए ज़्यादा मैं टाइम स्पेंड नहीं कर रहा हूँ, पर यहाँ पे मैं हूँ कुछ टाइम तक उडुपी में, मैं आके आराम से यहाँ पे टाइम स्पेंड करूँगा, पर्सनल टाइम, तो उसका कोई दिक्कत नहीं है। तो चलते हैं आखिरी लोकेशन पे। दोस्तों अभी मैं हूँ उडुपी का सबसे प्रसिद्ध रेस्टोरेंट में तिमप्पा, और तिमप्पा रेस्टोरेंट जो है मछली के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। हालांकि मैं मछली लवर नहीं हूँ, मैं मछली खाना ज़्यादा पसंद नहीं करता हूँ, पर उडुपी में हूँ और ये कोस्टल रीजन है और यहाँ का मछली बहुत फेमस है क्योंकि समुंदर बस बगल में ही है। और फिर मैंने सोचा कि चलो आज मछली ट्राई करते हैं।
तो ये वो लोकेशन है जिसके बारे में मैं बात कर रहा था, क्योंकि इतना घूमने के बाद एक अच्छा खाना बनता है। तो यहाँ पे हमारा आ गया है, तो हम लोगों ने रोटी मंगाया था, रोटी के साथ सेरवा है यहाँ पे और Fish gravy है और दो दो चपाती है, काफ़ी बढ़िया।
Fish gravy. ये squid ghee roast. Squid ghee roast.
Squid ghee roast, पुली मुंची, ये थोड़ा स्पाइसी है, और ये
ये बंगड़ा फिश कल्लूर फिश।
फ्राई आइटम है दो।
हाँ बंगड़ा फिश फ्राई है ये। तो आज का मेन्यू में सिर्फ मच्छी मच्छी है। आज पहली बार होगा <laughs> इतिहास में मेरा टेबल में कि कितना सारा मछली और चिकन और मटन कुछ भी नहीं है, पर कोई बात नहीं, जैसा देश वैसा भेष। तो ये है हमारा आज का डिनर। तो पूरा का पूरा प्लेटर सज चुका है। तो अभी जस्ट हमारा डिनर ख़त्म हुआ, the famous hotel Thimmappa Udupi. तो यहाँ पे मैं काफ़ी इंजॉय किया। मैं मैंने हमेशा बोलता हूँ कि मेरे को मछली पसंद नहीं है, पर आज थोड़ा सा अच्छा लगा मेरे को मछली खा के। चौवन इयर्स पुराना है। तो ये है जहाँ पे मैं खाया था होटल तिमप्पा, और इनका जो पुराना वाला जो ब्रांच है ना, ये है, ये ओल्ड तिमप्पा बोलते हैं इसको। तो मैं अब इस व्लॉग को यहीं पे एंड कर रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो। मैंने कोशिश किया कि उडुपी को बेस्ट तरीके से दिखाया जाए और जितना इन्फॉर्मेशन हो सके दिया जाए। और अगर आपको वैल्यू लगा है इस व्लॉग में और आपको मज़ा आया ये व्लॉग यहाँ तक देख के, तो ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, क्योंकि ये आपके लिए फ्री है। मुझे बहुत बूस्ट मिलेगा इससे और मेरा चैनल ग्रो होने में आ, मदद होगा। और आ, आप मेरा आइटनरी फॉलो कर सकते हो क्योंकि ज़बरदस्त आइटनरी है, काफ़ी सिंपल आइटनरी है और काफ़ी मज़ा आएगा आपको। और आप आके यहाँ पे एंड कर सकते हैं डिनर के साथ, लंच में भी आ सकते हैं। अगर आपको मछली पसंद है तो आपके लिए पैराडाइज है। अभी आने वाले टाइम में मैं बहुत सारे जगह यहाँ पे कवर करने वाला हूँ उडुपी के आसपास, आपको बड़ा मज़ा आएगा वो देख के। तो चैनल में बने रहें और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दें मेरे चैनल को। अब यहाँ से मैं वापस घर जा रहा हूँ और कल एक और इंटरेस्टिंग जगह जाऊँगा जो आने वाले ब्लॉग में आपको पता चलेगा। तो मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय फ्रॉम उडुपी।